दो चीजें जिनके जीवन में नहीं होती वो रुच्यों के पास होते हैं कौन से दो चीजें दमन और निग्रह दमन और निग्रह दो चीजें कभी दमन किया है अपना कि हम दमन करेंगे दम शम दम कभी डाटा डपता है अपने को कभी निग्रह किया है अगर निग्रह नहीं क यह बड़ा टेस्टी लगता अपने को, तो यह अच्छे लगती चीज़, तो जो शम्दम जिनके जीवन में से निकल गया है, जो निग्रह नहीं कर पाते, वो रुचियों के पास खड़े होते हैं, और निग्रह में डाटना पड़ता है कभी, जैसे छोटे बच्चे को डाट लगते हैं, दो शम्द बहुत अच्छे लगते हैं, तीसरा नहीं अच्छा लगता, एक है लालन, दूसरा है पालन, और तीसरा है ताडन, एक है लालन, एक है पालन, और तीसरा है ताडन, एक बच्चे को कभी ताड़ा भी जाता है, लालन पालन करते करते, अगर आपने त ताडन नहीं किया है, यह बताया जाता, ऐसे नहीं बैठोगे, ऐसे नहीं करोगे, तो जब आप उसे बताएं, यह नहीं करोगे, तो कभी क्या आपने अपने मन को बताया, यह नहीं करोगे, यह नहीं कर सकते हैं, तो कितना मात्रा में ताडन किया है आपने अपना, कितनी मात आपने अपने को रोका है कि यह बस मर्याद आये हैं इसके आगे नहीं हम लांग सकते हैं अपने को तो लालन पालन तो हम करते रहते हैं अपने मन का ताड़न नहीं करते निग्रह नहीं करते दमन नहीं करते और एक सीधी सीधी बात है जिसके पास धरम नहीं है अंकुष नही एक ऐसा शब्द है कि बहुंँ मरमस्थल पर मारा जाएगा हाती के मस्तक में एक जगे ऐसी होती है जहां वो बार-बार थोग कर मारता रहता है आप मेंसे बहुत से कम Lओं को पता होगा कि हाती को बाइं ले जाना है दाइं ले जाना हिए ये पैरों से बताया जाता है, हाती के मस्तक पर पैर मारा जाता है, एक जगे पर, महावत को पता है, कि कौन से जगे पैर मारना है, कि हाती बाई और चले, कौन से जगे पैर मारना है, कि दाई और चले, पर वो लगवक इतनी सी जगे होती है, बस, एडी जितनी जगे, एडी म भाएंजे के चोटमारी एर इसका अर्थी है कि हाती बाईयों और जाएगा दाहीं और जाएगा और आप ने ध्मक इन चार भमँ लगा दिये इसकाम आप बैठ जाब बैठ जाब अति बैठ जाएगा हती बैठ बैठाए जाता है बैठ जाई यह महावत को पता है कब बैठाना है हाती को हाती के मस्तक के बीचो बीच वो जो एड़ी जितनी जगह है वह तीन चार बार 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 एड़ी से प्रहार करता है बैठ जा और तब हाती धीरे से बैठने लगता है और महावत को मालूम है कभी नहीं बैठेगा तो और मारता है वो और मारता है उसे मालूम है अब बैठ जाएगा आपका हाती कब बैठेगा कभी चोट मारी एड़ी से अगर भीया मन लो मन उंट की तरह से है तो कभी नकेल डाली उसमें क्योंकि उंट जो है नकेल से काबू आता है अंकुष्य नहीं और मालो मन घोड़ा हो तो कभी आपने उसमें वलगाएं डाली है उसके मुह में चलनी राग उसकी जिव्याद छिल सके ऐसा को लोहे का सिकंजाओ उसके मुह में डाला है लगाम कभी डाली है तो घोड़ा लगा तो कैसे ठीकर में आमन घोड़ा बन गया तो कैसे ठीकर मैं आगे चलो ऑमन बच्चा बन गया है तो कैसे ठीकर में